हेलो दोस्तों, एक बार फिर से हम आ चुके हैं आपके बीच क्रिकेट से जुड़ी खबरों को लेकर के। थोड़ा शर्मिंदगी आज हमारे आंखों में भी है, दरअसल होनी भी चाहिए। जिस तरह से भारतीय टीम को हार का सामना करना पड़ा है, वो भी अपने घर में, वो भी 3-0 से clean sweep होकर के न्यूजीलैंड की टीम ने भारतीय टीम को हराया है। ये हार भारतीय दर्शकों को और ये जीत न्यूजीलैंड के दर्शकों को हमेशा याद रहेगी। खैर, अगर खामियां गिनाने बैठे तो भारतीय टीम की तरफ से सिर्फ खामियां ही नजर आई और सबसे बड़ी खामी में से एक ये रहा कि भारतीय टीम लगभग लगभग तीनों ही टेस्ट मुकाबले में जो भारतीय टीम का अप्रोच रहा, लगा कि भारतीय टीम बड़ी जल्दी बड़ी पारी खेल पाएगी। वहीं दूसरी ओर जब आप न्यूजीलैंड की टीम को देखेंगे तो बता दें कि न्यूजीलैंड की टीम ने संयम बरता और बहुत धीरे खेल खेलते हुए लक्ष्य को बड़ा धीरे धीरे उसकी प्राप्ति तक बढ़े। यानी कि आप अगर टेस्ट मुकाबले खेल रहे हैं तो आप टेस्ट मुकाबले की तरह ही खेलिए। अगर आप चाहते हैं कि आप टेस्ट मुकाबले को टी ट्वेंटी की तरह खेलेंगे तो चीज़ें आपके लिए मुसीबत बन सकती है। अगर तीसरे टेस्ट मुकाबले के बारे में बात कर ली जाए तो बड़ी अच्छी स्थिति में थी। पहले इनिंग में न्यूजीलैंड की टीम ने बल्लेबाजी करते हुए 235 रन बनाए और इसके जवाब में पहले इनिंग में भारतीय टीम अच्छी बल्लेबाजी नहीं की और दो रन बनाई, फिर भी भारतीय टीम 30 रन से आगे चल रही थी। इसके बाद यहां से भारतीय टीम की तरफ से दो खिलाड़ी काफी अच्छी तरह से गेंदबाजी करते हैं और एक तरह से मैच को अपने खाते में डाल देते हैं। ये दो नाम भारतीय टीम की तरफ से भारतीय टीम की स्टार स्पिनर्स रविंद्र जडेजा और रविचंद्रन अश्विन का रहा। दोनों ही खिलाड़ियों ने जब न्यूजीलैंड की दूसरी इनिंग में शानदार गेंदबाजी की और गेंदबाजी करते हुए न्यूजीलैंड की पूरी टीम को एक सौ चौहत्तर रन के मामूली स्कोर पर रोक दिया था। इसके बाद भारतीय टीम के पास बड़ी अपॉर्चुनिटी था, पूरा समय बचा था और महज टारगेट एक सौ सैंतालीस रन का था। जी हां, महज एक सौ सैंतालीस रन के टारगेट को पूरी 10 विकेट हाथ में थी। इसके बाद भी भारतीय टीम ने इस टारगेट को चेज नहीं कर पाई और असफल रही और नतीजतन इस शानदार मुकाबले में इस बड़े ही लो स्कोरिंग के टारगेट के मुकाबले में भारतीय टीम भी इस मुकाबले को गंवा बैठी। अगर ऋषभ पंत को छोड़ दिया जाए तो ऋषभ पंत के अलावा कोई भी बल्लेबाज कुछ खास प्रदर्शन करने में नाकाम रहा। ऋषभ पंत से पहले कोई खास प्रदर्शन नहीं कर पाया, ऋषभ पंत के बाद कोई खास प्रदर्शन नहीं कर पाया। ऐसे में लगता है जब आप मुकाबले देख रहे होंगे तो लग रहा था कि ऋषभ पंत की तरह कोई एक और बल्लेबाज भारतीय टीम के पास होता, भारतीय टीम के खेमे में होता तो यह टीम या भारतीय टीम आसानी से यह मुकाबला जीत जाती। लेकिन अफसोस एक सौ सैंतालीस के मामूली स्कोर को भी भारतीय टीम नहीं चेज कर पाई और नतीजतन भारतीय टीम यह मुकाबला हार गई। इस हार के साथ ही क्रिकेट के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है कि जब भारतीय टीम अपने घर पे clean sweep होकर के कोई मुकाबला हारी हो। खैर, इसके बाद कई सवाल उठ रहे हैं भारतीय टीम पर। इसके साथ ही कई सवाल उठ रहे हैं कि भारतीय टीम की मौजूदा स्थिति इस हार के बाद जो World Test Championship के पॉइंट्स टेबल पर आ चुकी है, यह बड़ा कंसर्निंग है। भारतीय टीम अब यहाँ से एक ऐसी उम्मीदें की जा रही है कि अगर भारतीय टीम यहाँ से अपने आने वाले प्रदर्शन सही से नहीं किए तो भारतीय टीम पीछे चली जाएगी और World Test Championship के फाइनल मुकाबले को खेलने का भारतीय टीम का सपना अधूरा रह जाएगा। बताएंगे क्या है World Test Championship में भी भारतीय टीम की स्थिति और ऐसा हम क्यों कह रहे हैं। लेकिन इससे पहले दरअसल न्यूजीलैंड के खिलाफ मिली 3-0 से करारी हार के बाद भारतीय कप्तान ROHIT SHARMA ने हार की जिम्मेदारी खुद ली है और कहा है कि वह एक कप्तान और एक बल्लेबाज के रूप में विफल साबित हुए। उन्होंने कहा कि जाहिर तौर पर एक टेस्ट मुकाबला हारना, सीरीज हारना कभी भी आसान नहीं रहता है। हमने अच्छी क्रिकेट नहीं खेली और हम इसे स्वीकार करते हैं। न्यूजीलैंड ने हमसे बहुत बेहतर क्रिकेट खेली, हमने काफी गलतियां की और हम सभी को इसे स्वीकार करना चाहिए। इसके साथ ही विजेता कप्तान टॉम लेथम का भी बयान आया है। दरअसल भारत के खिलाफ Test Series में 3-0 से clean sweep करने के बाद टॉम लेथम ने रविवार को कहा है कि वह पिछले 3 टेस्ट मैचों में हमारी टीम के खिलाड़ियों ने बेहतर प्रदर्शन किया है। यह खिलाड़ी अपनी टीम के खिलाड़ियों के बेहतर प्रदर्शन की दुहाई देते हुए नजर आए। दरअसल मैच प्रेजेंटेशन में उन्होंने कहा, जिस तरह से अलग-अलग परिस्थितियों में खिलाड़ियों ने खुद को ढाला वो काबिले तारीफ की। यह पूरी तरह से टीम एफर्ट है। पिछले मैच में मिच ने अच्छा प्रदर्शन किया और इस मैच में एजाज ने बढ़िया प्रदर्शन किया। अब तो ये तो रही दोनों टीमों के कप्तान ने क्या कहा, लेकिन अब चलिए जान लेते हैं कि आखिर World Test Championship के पॉइंट्स टेबल में क्या हाल है। दोस्तों आपको बताते चले कि इस सीरीज से पहले भारतीय टीम की स्थिति काफी मजबूत थी। भारतीय टीम के आसपास भी कोई नहीं था। भारतीय टीम के पॉइंट्स 70 से ज्यादा थे और अब भारतीय टीम के पॉइंट्स World Test Championship में 60 से भी कम रह गए हैं। दरअसल अभी World Test Championship के पॉइंट्स टेबल में ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले नंबर पर पहुंच चुकी है। ऑस्ट्रेलिया इससे पहले दूसरे नंबर पर थी, लेकिन भारत के हार के बाद अब पहले नंबर पर है। ऑस्ट्रेलिया के बासठ दशमलव पाँच जीरो पॉइंट्स है। वहीं दूसरे नंबर पर इंडिया है, इंडिया के अंठावन दशमलव तीन तीन है। तीसरे नंबर पर श्रीलंका है, श्रीलंका इंडिया से ज्यादा पीछे नहीं है, श्रीलंका के पचपन दशमलव पाँच छह पॉइंट्स है। इसके बाद न्यूजीलैंड की टीम के पॉइंट्स टेबल में भी काफी बढ़ोतरी हुई है। न्यूजीलैंड भी श्रीलंका से एकदम नजदीक है। चौथे नंबर पर अभी न्यूजीलैंड बनी हुई है और न्यूजीलैंड के पॉइंट्स चौवन दशमलव पाँच पाँच हैं। ऐसे में यहाँ से भारतीय टीम को अच्छा प्रदर्शन करना ही होगा, अगर नहीं तो भारतीय टीम के लिए मुसीबतें खड़ी हो सकती है। तो दोस्तों यही थी हमारी आज की वीडियो, उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपसे लेते हैं विदा। धन्यवाद।